सब को जैंसी की मैं जैतिन बबर और आप देहें मसी परिवार चैनल जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं इस चैनल पर प्रभू के अलग लग दासों की वीडियो डालता हूं तो अगर आपको हमारा चैनल अच्छा रखता है तो आप इस चैनल को जादा से जादा सके सबको जैंसी की एक बार मैं आप से द्वारा काऊंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब जूल करें और वीडियो से जादा से जादा शेयर करें जैंसी कि तो कि तरी स्पिर्ड तेरा अंगिकार तैयार नहीं है जब तक मैं अपनी लाइफ में इस लेवल तक नहीं आ गया क ज घिर के उठके घिर के उठके उठके उपस्तति प्रापत करके खो के पा के फिर खोई पाई खोई जब तक इस लेवल तक नहीं आ गया कि प्रभूत तेरे बीना मैं कुष भी नहीं हूं किर्पे अपना पविद्रात्मा मुझसे अलग ना करना, तब तक उसने मुझे स्थिर्ता वारा जीवन नहीं दिया, हलेलुए, हर चीज के बीचे एक कारण है, जब तक आप उस तरीके को समझ नहीं पाते हैं, तब तक आप हील नहीं पाते हैं, आज लोग संडे मिस करते हैं सिर्फ चार दिन, मेरे किया डॉक्टर के पास जाते हैं, तुम पंदरा दिन लगा देते हो, पहले तीन दिन, फिर कहते हैं, मैडिसन चेंज करते हैं, साथ दिन का ये कोर्स करो, फिर नहीं लोग चल ये रिपोर्ट करवाकर लाकर लाकर आओ, फिर अभी ये रिपोर्ट की इस चीज की दिवाई चलेगी फिर भी नहीं हो रहे फिर कहता ओप्रेशन करवाएंगे महीने की अपार्टमेंट है तुम एक लंबा सफर करते हो दुनिया में गया थे पता नहीं कहीं कहीं गया थे गाड़ियां उठाके साथ साथ गंटे, दो दो गंटे दो दो तीन बाबा के पास चंगे हो जाए चर्च में चार दिन आने तरे लिए बहुत मुश्किल लग रहे है क्या प्रभू तरी मन को जानते है मीने में चार दिन तुने कैसे बताए उसके साथ वो निरबर करते तरी लाइब में क्या होगा तो ऐसी बहुत सारी बाते हैं कई लोग आज सक शर्च में आ रहे हैं अब भी तक उन्हें बबतिषमा नहीं लिए पता निए किस चीज की बेट कर रहे हैं वो पता निए किस चीज का वो इंतजार कर रहे है कईयों को इंतजार है पहले मेरा काम हो जाए फिर प्रभू को जीवन दूँगा स्वार्थी क्या स्वार्थियों को प्रभू दे देगा स्वार्थी हाँ प्रभू किसी पर पहले दिन आय दया कर दे जैसे आज बंदे आये पहले पहली बार आया जी ठीक हो गया मैं उसके लिए प्रेर भी कर रहा हूँ वो आए कि आसे आँके खड़ेगू पहली बार आए नहीं पता कुछ तो लोग प्रभू दे आया कर दे तो कर दे पर आप अगर इस सोच में टिका के बैठे जब प्रभू देगा तो वब्दिस्मा लेंगी यह रॉंग बात है आप सयासाथ नहीं दे रहे हैं परमेश्रक जो पहले ही कर चुक हो उसे लेने का आपको हम परमेश्रके सैकर्मी हैं हम परमेश्रके सैयोगी हैं तो आपको सैयोग करना है कि बो जो आपकी लाइब में कर चुक है उसे आपकी लाइब में दिखा सके आपको जो महिमा परगिट कर चुक है उसे आपकी लाइब के उपर दिखा सके कई लोग हाँ मैं परमेश्रके से पूरा प्रेम करती हूँ यही तो believe नहीं है तेरा नाम लिया था तुम शक करके ये ना कहना तुम चिंता करके ये ना कहना क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे marriage कैसे होगा, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या कहेगे husband क्या कहेगा, wife क्या कहेगा, बच्चे क्या कहेंगे business वाले लोग क्या कहेंगे, teacher क्या कहेंगे school में, friends क्या कहेंगे सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे, लोग रोग आपका बड़ा नहीं है, रोग तो चुटकी का काम है, heal होना पर बड़ा रोग ये है क्या कहेंगे लोग वो आपको हील नहीं करने देता आज ये सब कीड़े निकाल दो देखना कैसे काम करेगा खुद आपकी लाइप में हालेलूया बबतिज्मा नहीं ले रहे हैं, ओके क्यों लोग क्या कहेंगे मेरा मैरिज हमने सुन्दर रिष्टे होते देखे मसी में, वेट के वाद हुने ग्रेट मिलता देखा है, बस यही लोग है वेट नहीं करना जाने, बस व्या हो जाए जो तुम मैरिज को समझ रहे हो वैसा कुछ नहीं होता जो तुम मैरिज को समझ रहे हो वो बस दिमाग है marriage एक साथ ही, एक साथ ही मिलता है जो आप जिसके साथ आप पूरा परिवार, अराम से, खुशियों से रहके अपने जीवन को चलाते हो बबतिस्मा क्यों नहीं ले रहे हैं, येश्यु को जीवन क्यों नहीं दे रहे हैं मुझसे अना अभी भी बीडी लग जाती है मैं अभी भी जर्दा मलता हूँ जिस दिन मैं ये पैकी शोड़ दूँगा ना फिर बबतिस्मा लूँगा अभी भी मेरा गल्थ रलेशन्शिप है किसी लड़की के साथ मैं पर ऑपि बंदे ना मैं कि वबतिस्मा लेना अभी भी मुझसे गालिया निकल जाती इसले मैं वबतिस्मा नहीं लेता मैं पर मुझे ऐसे स्थानों में जाना पड़ता ना जहां पर खाना कोना पड़ता है तूफा तूफा सारा कुश प्रिज तीर पेदा प्यार पेदा रोजे खाना मिलदा है, वो खाना बंद हो जाएगा ना, एक व्यक्ति मुझे कह रहा है, मेरा तो उटना बैटना फ्री के खाने, फ्री के लंगर परशाद वालें है, तो मेरा तो उटना बैटना ऐसे लोगों में, तो वो तो फिर बंद हो चाहिए, खाने के बदली बाइबल लोगों ने अपने हक खो दिये, खाने के चक्कर में, कहता है रोटी चाहिए जा अधिकार चाहिए, कहता है मुझे तो बोक लगी रोटी चाहिए, डाल चाहिए मुझे तो, अपने पहलोटे के हक, अपने अधिकार लोगों ने खो दिये ख लेकिन उनसे मत डरो जो श्रीर को नाश कर सकते हैं बलकि उससे डरो जो आत्मा और श्रीर दोनों को नर्क में फिंग सकता है तो मिनुश्यों से मत डरो यह लोगों को लगता है कि मैं पवितरताई में होगा तब प्रभू का अपना जीवन दूँगा अगर तुझे ही पवितरताई पास करनी होती तो यह शुकम मरने की जरूरती कुरूस पर तेरे लिए यह शुने कुरूस पर इसलिए जान दी जो व्यक्ति पाप से निकल झाए पाँ रहा है उनको लगता है पाप किये भी ना, मनुक्ष बना ही पाप के लिए, गंदा देखने से रही नहीं सकता, मनुक्ष गंदा बोलने से रही नहीं सकता, जे गाली है तो मारी लेंग्वेज ही है, इसे छोड़े नहीं सकते हम, तो उनको लगता है कि ये नहीं हो ही नहीं सकता, पेश्चों से पैदा हुए उस 20 से पैदा हुए उस अभिनाशी 20 से तो इसलिए अगर आप नहीं पाप शोड़ने होते तो आप पहले नहीं शोड़ पाए इतने सालों से कि अब कमंड करते कि मैं शोड़ पाऊं और कभी निए कर पाऊगे लोगों को मैंने देखा कसमे खाते करवली के साथ मैंनों सौन लगे हूँ ने कमी न मैं पेक नहीं लाना और अब ते बार लगाना शुरू करते थे मैंनो तेरी कसम, मैंनो बच्चेयां दी कसम सारे मार दिन दे मैं हुण नहीं पहग लाऊंगा फिर शुरू करते क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है थोड़ा सा एमोशन से टच करते वाइप रो रही है, आज से नहीं प्यूंगा क्योंकि आंसू नहीं रो रलाया पर वो पाप के बिला चाहितनी तकड़ी थी, बाइप की आंसू बूल गए मा रोज तेरे नशा के कारण रोती है मा की आंसू बुला देता है नशा वो तेरे पाप तुझे अंदा कर देता है सब कुश तो इसलिए तेरी बहन रो रो के तरे लिए प्रातना कर रहbetween तुझे कोई फ़रक नहीं बढ़र है तुम नहीं शोड़ रहे हो नशा क्योंकि पाप की ताकत बढ़ी है इसे केवल मेरे प्रभू इश्व की ताकत ही हरा सकती है क्या उस ताकत के सामने आने के लिए आज तैयार हो अपना जीवन उसे आज देके जाना है जा जीवन को चुनलो जा मृत्य को चुनलो क्यों अपना टाइम बेस्ट कर रहे हैं इसलिए मन फिराओ Believe करो विश्वास करो विश्वास करो, बबतिसमा लो प्रभू चंगा करेगा ऐसा गम्रा पी आवान अजरसितर चैजली है इंदुम भिषच सदा में मुझे नद गुर्भ हो जाए विध यह को चीवन कुछ चाहिए तू नहीं चाहिए सब कुछ चाहिए तुझसे चाहिए तू नहीं चाहिए तूसे चंगाई चाहिए तूसे बच्चे की आज चाहिए वीज़ा चाहिए तू नहीं चाहिए प्रभू आप ऐसे बोल रहे हैं जो इंतिजार कर रहे हैं प्रभू को अपना जीवन नहीं हो रहा है इस प्रभु में था देखो पाशी काल सुनो मेरी मैं प्रभु में था ये प्रभु में नहीं थी कि मैंने इसके कारण अन्य जाती में मेरी कर वा लेई यह इंकार करके मठानो अगर मेरे सन्मुक तेरे लिए कोई दूसरा देवता ना हो दस आग्या में से एक है केवल मैं ही सच्चा और जीवता परमेशर हो मैं जलन रखने वाला परमेशर हो अगर तुम मेरी मेंमा किसी और को देता है मैं जलन रखने वाला परमेशर तो कहते हैं देख पास्तर जी ए प्रभूच नहीं सी मिन्ना ब्या करा के ए प्रभूच आ गई एक रूब आच गई मैंने का अगर तू ना जुकता तो आज हजारों बचा चुका होता प्रभू तुझे यूज करता आज एक ही लेके बैटा है साथ में गवर्मेंट जोब नहीं है साथ में बेभी नहीं है हास्बंट भाइब में लडाई जगड़ा है सब कुछ तो खतम है तेरा एक रॉंग डिसीजन सब कुछ खतम करते था आपका जो आपको सही लग रहा है नहीं मैंनू प्यार कर दी है मैं इनना भ्या करना किने साल दी बेटी हज मैं 16 साल दी है नहीं मैं फ्यार कर दी है और भ्या होना बीच ओबीच पच्चीज जा के तरह है नहीं मैं फ्यार कर दी है स्कूल टाइम आपको लग रहा है पांच मी तक मेरी इससे महरीज होगी प्लस टू तक आपको लग रहा है मेरा इससे ही व्या होगा प्लस टू से निकले कॉलेज में कॉलेज से लग रहा है इससे ही व्या होगा college के बाद job करने लगा आपको लोगा ये इस से होगा किसी से नहीं हुआ, हुआ कैसे मम्मी कोई रेस्टर आप ना चलो मम्मी ने लाप बलूपके लिए अंदा होया के ना जड़ा मम्मी ने लापके लिए अंदा तो वो सारी fake होती है stories वो आपका दोखा है राइट टाइम पर वो चीज आपके पास आ जाएगी अहाज लोग की प्रेयर क्वेस्ट पता क्या होती चर्च में मैंने प्रेयर करवा नहीं मैंने प्रेयर करवा नहीं, प्रेयर करवा नहीं बता के प्रेयर करवा नहीं ओ लड़का ना जिनने मैं प्यार कर दी ओ किसे होर मगर लगा पासट प्रेयर करो उणों शड़ै थे मेरे मगर आए और मैंने notion प्रेयर टॉपिक है जाए मैंने ज़े अधिसे मैने ञाएं प्रेयर लोग कैसी प्रेयर करते हैं ये लोग तो ऐसी लोगं की प्रेयर रिक्वैस तो ऐसे लोग परमेशन को जब तक तुम सही रिती से समझोगे नहीं लेकर दन्य जो परमिश्य को जानता और समझता है आज मैं पढ़दा थोड़ा सा उठा रहा हूँ कि अब जानते तो है कि येश्वम सी ये चंगा करता है पास गर्च में गवाईयां होती है खुद येश्व को जीवन नहीं दिया बबतिस्मा नहीं लिया चार बंदों को साथ लेके आ रहे है आजो चंगाई हो जुगी चंगाई हो जुगी चंगाई हो जुगी आजो था डाइपला हो जुगा वो चार तो आशिस ले गए पर तुम अभी भी खाली हो क्यों क्योंकि चारों ने दिल खोल लिये तुम अभी भी बोई चीज में फसे हो तो इसी लिए आपके इन चीजों में ध्यान देना है नहीं मुझे संसार के लोग शोड़े नहीं जाते मेरा उटना बैटना फिर ऐसे लोगों से हैं मैं इसलिए बबतिस्मा नहीं ले रहा हूँ उनी के बीच उटते बैटते वो ही तुझे खा जाएंगे फिर पता चलेगा मुझे अपनों ने दोखा दे दिया कोई अपना नहीं है सब मतलबी है पास्टर जी प्रेयर करो सब मतलबी है तो बाद में ठोकर खाना येश्व ने का जो तुम मुझे शोड के पाएगा तो उसे खोएगा हमारे यसे लोग प्रेयर कम करके कोई अपनी इच्छा भी पूरी करे हम खाली फिल करते थोड़ा सा तुम जो बिना प्रेयर के सब कुछ करते जारे अपनी इच्छे पूरी कैसा जीवन है तो इसी लिए आपको द्यान से समझना है द्यान से समझो प्रभू की इच्छा क्या है दन्य है जो परमेशर को जानते और समझते आप जानते ही है बस पर समझते नहीं है कोई रिस्ता नहीं है परमेशर आपको कोई जानता जूनता है उस सीज में प्रमेश्व का कोई ध्यान नहीं आपके उपर जैसे आप मानते है मोधी जी, मुझे पता है मोधी जी है मोधी जी आपको जानते क्या है ऐसे आप प्रमेश्व को जानते है प्रमेश्व है, क्या प्रमेश्व का कोई रिस्ता है आपके साथ एक रिष्टा बनाओ परमेश्चों के साथ बाप बेटे वाला रिष्टा बनाओ पॉलुस को पॉलुस ने तिमोटियोस को कहा तुम मेरा सन है स्पिर्चुल सन है तुम मेरा कहता है जैसे बाप बेटे के साथ साथ रहता है उसका साथ देता है ऐसे तिमोटियस, तुने सुस्समाचार के काम में मेरा साथ दिया तुम मेरे बड़े काम का रहा, तुने मेरा साथ दिया बहाँ पर पॉलस ने बताया कि spiritual father मतलब क्या जैसे बाप के साथ एक बच्चा रहता है बैसे आप अपने mentor के साथ जुड़ के काम करते हो सारी लाइफ क्या बाप बच्चे को छोड़ देते हैं एक दूसरे को, नई इसलिए आप अपने mentor को कभी नहीं छोड़ोंगे वो father, spiritual father कहने का मतलब यह है कि रिस्ता मतलब जैसे बाप बेटे का प्रभू ने एक्जांपल ली बहुत सारी कि जैसे तुलहा दुलहन का रिस्ता है ऐसा तुम उसे प्रेम करो तुने जो मुझसे सने किया है तुने जो सर्व शक्तिमान को परमिश्ण को अपना दाम मान ली है मतलब ऐसा रिलेश्ण्शिप परमिश्ण के साथ बना ली जैसे का हज़्वन वाइब का है वो एक दूसरे से मिलते हैं प्यार करते हैं एक दूसरे से फून पर बाते करते हैं देखे भी न रह नहीं सकते ऐसा तुर्या मेरे साथ रिस्ता होना चाहिए ऐसा रिस्ता होना चाहिए जैसे बाप बेटे का तो वो रिस्ते की मांग करता है लेकर जोश्व कहता है आज चलो तुम किसकी सेवा करोगे मैं तो अपने गराने समेथ यहवा ही की सेवा करूँगा आपको चुनाव करना है जीवन को चुनो जम्रित्य को चुनो स्वर्ग को चुनो जा नर्ग को चुनो पाप को चुनो जा पभितरताई को येश्य को चुनो हजारो देवताओं हजारो प्रमेशर चुनो जा एक येश्य चुनो सब एक नहीं है क्योंकि सब की बातें मिलती नहीं सब सबकी बाते नी मिलती है सबके रूल और सिस्टम्स नी मिलते तो परमेश्व दो वो शवदी याम जूज नहीं कर सकते यासे बंदे के लिए करते दो गला दो बीडियाँ वाला दो गलासा कदे दर कदे गरिगट वंगु रंग बदलता तो परमेश्व ऐसा नहीं है कि कहीं कहेगा जिद्धा मर्जी जुत्ती पा के आजो कहीं कहेगा जुत्ती उतार के आजो कई जगा तो सबके पॉइंट डिफरेंट है तो सब एक नहीं है आपको सच्चा परमेश्च डूड़ना है उसे कि तुम मुझे डूड़ोगे तो पालोगे हालिलुईया तो आपको हर एक परदा उठाना है लिखें परमेश्च ने आपको आखे दी वो देखता है मूर्थी जगत में परमेश्च नहीं है उसकी आँखे वो देखती ने उसके कान है वो सुनती नहीं उसका मुझ है वो आपके लिए बोलती नहीं उसको बनाने वाले भी मूर्थ जैसे है उसको बनाने वाले समने भी बहुत सेरे किसीने सिगरेट बनाते हुए बनाया उसे किस वो रूँ और सच्चाई से उसकी रातना करे उसे आत्मा पर मिश्र मानते हुए हालेलोया कि वो हर जगा मवजूद है हालेलोया